हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं अर्चना और आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत है। और आज मैं आप लोग के लाई हूँ होलिका दहन स्पेशल आलू के पकौड़े की रेसिपी। हमारे यहाँ बिहार में होलिका दहन में बहुत सारी पकवानें बनती हैं, बहुत सारे पकौड़े अलग-अलग तरह के बनते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा पसंद करने वाले जो बच्चे या फिर बड़े सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं वो है आलू के पकौड़े। तो चलिए हम देखते हैं हमें कैसे बनाना है। आलू के पकौड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं दो आलू और इसे मैं अच्छे से छील के और इसे धो के रख ली हूँ। और साथ ही साथ मैं यहाँ पे एक बाउल में ली हूँ पानी और अब हमें आलू के इस तरह से पतले पतले स्लाइसेस कर लेने हैं, जैसा कि चिप्स रहता है ना, बिल्कुल उस तरह से, लेकिन हम इसका लेयर थोड़ा सा मोटा रखेंगे, बहुत ज़्यादा पतला इसे हमें नहीं करना है। हम यहाँ पे आलू को थोड़ा सा मोटा ही काटेंगे, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना हमें, क्योंकि हम इसके पकौड़े बनाने वाले हैं, हमें चिप्स नहीं बनानी है। सेम इसी तरह से आप लौकी के भी, बैगन के भी बना सकते हैं, लेकिन मैं इस वीडियो में सिर्फ आलू का ही दिखा रही हूँ। लौकी का रेसिपी मेरे चैनल पर डला हुआ है, तो आप उसमें देख सकते हैं कि लौकी के पकौड़े कैसे बनते हैं। सेम इसी तरह से बैगन के भी बनते हैं। ये देखिए, एक आलू मैं यहाँ पे काट ली हूँ। अगर आपको चाकू से काटने में परेशानी हो रही हो तो आप चिप्स कटर से भी काट सकते हैं, लेकिन चिप्स कटर से ये जो आलू हैं वो थोड़े पतले कटते हैं, लेकिन अगर आप कोशिश करें कि चाकू से काट पाएँ तो चाकू से ही काट के बनाएं। और अब हमें एक लेना है एक अलग बर्तन जिसमें हम आलू को छान के रख लेंगे। तो इस तरह से हमें पानी से आलू को निकाल लेना है और निकालने के बाद हम दूसरे बर्तन में भी पानी डाल देंगे जिसमें कि हम आलू को छान के रखे हैं। और मैं यहाँ पे एक गिलास पानी डाल रही हूँ। अगर आप ज़्यादा आलू ले रहे हो तो पानी की मात्रा थोड़ा सा बढ़ा दें। और अब हम इसमें डालेंगे नमक। नमक डालने के बाद हम एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एक बार चला लेंगे इसे। और अब हम इसे रखेंगे गैस पे उबलने के लिए। हम इसे एक बॉयल आने तक बस पकाएंगे, बहुत ज़्यादा इसे नहीं पकाना है हमें। जैसे इसमें एक बॉयल आ जाएगा उसके बाद हम इसे बंद कर देंगे। अगर इस तरह से आप पकौड़े बनाते हैं तो पकौड़े बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। वैसे तो आप इसे बिना बॉयल किए भी तल सकते हैं, लेकिन इस तरह से अगर आप बनाते हैं तो इसमें क्या होता है, आलू में ना हल्का सा नमक का टेस्ट आ जाता है, तो फिर इस तरह से पकौड़े खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो आप कोशिश करें कि आप इस तरह से बनाएं। और ये देखिए, जैसे ही एक बॉयल आ गया था तो मैं इसे बंद कर दी हूँ और अब हम इसे छान लेंगे ताकि आलू ज़्यादा ना पके। और अब मैं यहाँ पे ली हूँ चना का दाल, जिसे मैं दो से तीन घंटे पहले ही भिगो के रख दी थी ताकि दाल अच्छे से फूल जाए। और अब हम इसे ग्राइंड करेंगे। तो मैं यहाँ पे ये जो पकौड़े हैं उसे बेसन से नहीं बना रही हूँ, मैं यहाँ पे चना दाल से बना रही हूँ। चना दाल को भिगो के इस तरह से पकौड़े बनते हैं तो बहुत अच्छे बनते हैं। हमारे यहाँ होलिका दहन में इसी तरह से चना दाल भिगो के और फिर पकौड़े बनाए जाते हैं। चना दाल को मिक्सर जार में डालने के बाद मैं इसमें डाल दी हूँ लहसुन, दो हरी मिर्च, थोड़ा सा मैं इसमें डाली हूँ जीरा, काली मिर्च और मैं यहाँ पे ली हूँ चावल का आटा। तो मैं यहाँ पे दो चम्मच चावल का आटा डाल रही हूँ और ये बिल्कुल ऑप्शनल है, इसे डालने से पकौड़े बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं, इसलिए मैं यहाँ पे चावल का आटा डाल रही हूँ। और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। पानी आपको अगर कम लगे तो आप बीच में थोड़ा-थोड़ा करके डाल सकते हैं, एक साथ पानी ना डालें, नहीं तो हमारा ये जो पेस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा पतला हो जाएगा। ये देखिए दाल अच्छे से पीस गए हैं। तो चलिए अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे।
दाल को एक बाउल में निकाल ली हूँ मैं तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ हल्दी पाउडर और साथ ही साथ हम इसमें डाल देंगे नमक। हम यहाँ पे इसमें बहुत सारे मसाले नहीं डालेंगे क्योंकि मैं इसमें हरी मिर्च और लहसुन, जीरा, काली मिर्च पहले ही दाल के साथ ही ग्राइंड कर चुकी हूँ तो लाल मिर्च नहीं डाल रही हूँ। अगर आपको बहुत ज़्यादा तीखा खाने का मन हो, बहुत ज़्यादा तीखा पसंद हो तो लाल मिर्च थोड़ा सा डाल सकते हैं। और लास्ट में हम इसमें बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती डाल देंगे और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए कितना आसान है ना पकौड़े बनाना। हम इसमें बहुत सी चीज़ें भी नहीं डाल रहे हैं, बहुत ही सिंपल तरीके से बना रहे हैं। और ये देखिए सारी चीज़ें बेसन में अच्छे से मिक्स हो गई हैं। हम इसे थोड़ा सा गाढ़ा ही रखेंगे, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। जैसे कि जब हम बेसन से पकौड़े बनाते हैं ना तो उतना पतला हम इसे नहीं करेंगे, थोड़ा सा गाढ़ा रखेंगे क्योंकि हम इसे दाल से बना रहे हैं। और ये देखिए ये है आलू। और ये देखिए मैं इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाई हूँ, अभी ये टाइट ही है, बस 10 से 20 परसेंट ही आलू पका होगा यहाँ पे। तो अब हम बेसन में आलू को इस तरह से डाल देंगे और दूसरे साइड मैं तेल भी गर्म होने रख दी हूँ। तो चलिए अब हम तेल को चेक कर लेते हैं। तो पहले हम बेसन का एक ड्रॉप डालेंगे इसमें और चेक करेंगे तेल अच्छे से गर्म हुआ या नहीं। तो तेल हमारा गर्म हो गया है, तो चलिए अब हम एक एक करके पकौड़े डाल देते हैं। तो पकौड़े हमें इस तरह से बनाने हैं, हमें आलू के एक स्लाइस लेना है और उसे अच्छे से बेसन में हमें डिप करना है दोनों ही तरफ से और इस तरह से तेल में हम उसे डाल देंगे। सारे पकौड़े डालने के बाद हम इसे एक साइड से अच्छे से सिकने देंगे। जैसे ही एक साइड से अच्छे से सिक जाएगा उसके बाद हम इसे पलट देंगे और बस इसी तरह से हमें पकौड़े को पलट पलट के दोनों ही साइड से अच्छे से सेक लेना है जब तक कि पकौड़े अच्छे से क्रिस्पी ना हो जाए। हम इसमें थोड़ा सा चावल का आटा डाले हैं तो इससे पकौड़े क्या है बहुत जल्दी क्रिस्पी हो जाते हैं। अगर आप सिर्फ चना दाल से बनाते हैं तो उससे भी पकौड़े अच्छे बनते हैं, लेकिन उतना क्रिस्पी नहीं होता है। लेकिन अगर आप इसमें थोड़ा सा चावल का आटा डाल देते हैं तो पकौड़े बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। और ये देखिए ये आलू का पकौड़ा बनाना कितना ज़्यादा आसान है ना। तो इस बार होलिका दहन पे आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इसे। जो लोग बिहार से होंगे उन्हें तो पता होगा क्योंकि बिहार में ये वाली पकौड़े ज़रूर बनती हैं और साथ ही साथ बैंगन के लौकी के भी बनते हैं। और ये देखिए पकौड़ा अच्छे से फ्राई हो गया है, तो चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं। और इसे निकालने के बाद हम दूसरा बैच भी अपना फ्राई कर लेंगे, जो पकौड़े बचे हुए हैं उसे भी फ्राई कर लेंगे। जब तक हमारा सेकंड बैच पकौड़ा फ्राई हो रहा है तब तक आप लोग मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, कमेंट करके ज़रूर बताएँ आप लोग को आलू के पकौड़े की रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई करें। ये आलू का पकौड़ा बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, आप इसे कभी भी बना सकते हैं, बहुत ही कम टाइम में बन जाता है और सबको बहुत पसंद आती है, बच्चों को भी बहुत पसंद आती है ये, तो आप लोग ज़रूर से ट्राई करिएगा। और ये देखिए गर्मा गर्म टेस्टी आलू के पकौड़े बन के तैयार हो गए हैं। तो मैंने यहाँ पे सारे पकौड़े बना लिए हैं और मैं यहाँ पे आज पकौड़े को सर्व कर रही हूँ टोमेटो सॉस के साथ। आप इसे चटनी के साथ भी खा सकते हैं, चटनी के साथ तो ये पकौड़े और भी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। और ये देखिए आप लोग देख सकते हैं पकौड़े कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। तो चलिए अब मैं आप लोग को टेस्ट करके टेस्ट करवाती हूँ, आप लोग बताइएगा कैसा बना है। हम फिर मिलेंगे अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।